नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल लौन इनिवेस्टरोन में मैं हूँ आपका दोस्त अमित और आज के वीडियो में करेंगे निफ्टी और बैंक निफ्टी का इंडेक्स अनालेसिस और इसके साथ साथ देखेंगे कुछ स्टॉक्स जहां पर हमें लगता एक अच्छा कासा मोमेंटम बन सकता है वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूँगा उन वीवर से जिन लोगों ने बिदे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और बेल आइकन क्लिक करना ना भूले जिससे कि जब भी हम वीडियो अपलोड करेंगे आपको तुरन नोटिफिकेशन आ जाएगा शेर जलते हैं चार्ट की ऊपर देखते हैं किस तरह का मुमेंटम हम इस वीक में एक्सपेट कर रहे हैं स्टार्ट करते हैं निफ्टी से तो अगर आप देखोगे तो अवरली चार्ट के ऊपर निफ्टी एक सबसे पहली बात निफ्टी ने बहुत बढ़ी हाई रन दिया है लास्ट टू डेज में तो यहाँ पर मैं अविलेबल नहीं था यह चीज मैंने टेलिगराम चैनल पर अपडेट की थी लेकिन एक ट्रेंड लाइन थी ट्रेंड लाइन के आसपास 16,350 के आसपास एक निफ्टी को रेजिस्टन्स था मल्टिपल टाइम से उस रेजिस्टन्स को टेस्ट करते वे नजर आया था शॉटर टाइम फ्रेम की पर एक यहाँ बाय आया था एक बार यहाँ फिर यहाँ पर थोड़ा से गिरावट आ सकती है बहुत ज़ादा नहीं मुझे लगता है मैक्स टू मैक्स यह 400 था कि 100 पॉइंट का गिरावट आएगी जो एक हेल्दी करेक्शन माना जा सकता है क्यों उसके बीचे रीजन यह है कि यहाँ पर अगर आप RSI में देखोगे 16,150, 16,100 से सीधा 400 पॉइंट की रैली आई है वो भी दो दिनों में तो कभी भी बहुत शार्प अगर मुमेंट आता है अपवर्ड या डाउनवर्ड तो वो उतना सस्टेनेबल नहीं होता है थोड़ा बहुत वहाँ पर consolidation अगर आ जाए इस level पर थोड़ा तक गिरावट आ जाए तो यहाँ पर एक अच्छा कासा sign हो जाएगा आने वाले momentum के लिए क्योंकि अगर यहाँ पर sideways momentum आगर आ गया यहाँ पर nifty अगर 400 के उपर ठैर गया तो यहाँ पर एक अच्छा कासा उपर का moment आ सकता है इसके बीछे अगर data में add कर दू तो आपका जो analysis है वो और भी strong हो जाता है क्योंकि अगर nifty को हम लोग देखते हैं जो आने वाली weekly expiry है इसके इसाप से तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा पुट राइटर बैठे हुए हैं वो है 16,400 which will act as a very good support on the lower side और अगर उपर की तरफ देखो तो कुछ जादा इसमें resistance आ नहीं रहा है 16,500, 16,600 पे 3,000,000 contracts बैठे हैं मतलब करीवन 30,000,000 contracts यहाँ बैठे हैं दोनों ही strike price पर उसके बाद सीधा 16,800 पे 3,800 तो उपर की तरफ 600, 500, 800 और उसके बाद सीधा 17,000 इन सारे levels पर equal amount of contracts open है जो call writers के बैठे हुए हैं और नीचे की तरफ सबसे ज़ादा जो अभी support बन के आ रहा है that is of 6.1 million contracts 16,400 के levels पर तो 60,000 contracts यहाँ बैठे हैं तो यह एक अच्छा कसा support बन सकता है लेकिन जो चिंता जताने वाली बात मुझे निफ्टी में नजर आ रही है वो है PCR अगर आप PCR देखोगे तो 1.7 तक पहुँच गया है which is considered as overbought तो यह भी एक indicator है कि हो सकता है हो सकता है यहाँ पर हलका फुलका एक गिरावट आ जाए हलकी फिलकी एक 50-60 पॉइंट की 100 पॉइंट के आसपास का एक healthy correction आ जाए और या फिर sideways momentum भी हो सकता है और यहाँ पर यह होने के बाद एक अच्छा कासा sign होगा निफ्टी को ऊपर move करने के लिए तो यह दो supporting point नजर आ रहा है आरे साई भी अच्छा कासा support कर रहा है चीज को नहीं करना है बाइंग अगर करना भी है तो 550 की उपर लगी मुझे लगता है कि अगर निफ्टी आप अवैड करेंगे तो यह आपके लिए इस वीक के लिए better होगा आते हैं bank nifty की उपर देखे bank nifty में जो पूरा scene है वो पूरा अलग है bank nifty एक range में फसा हुआ है यहाँ पर जाता है तो यह जो नीचे की trend line आ रही है यह support देती है ऊपर जाता है तो यह जो trend line जा रही है यह इसको resistance देती है trend lines अपने मन से नहीं बनाई है previous low high हम लोग ने mark किये है तो वो low high के हिसाब से यह trend line है तो इस trend line का ऊपर का resistance बन रहा है नीचे support बन रहा है यहाँ से भी हमने trend line बनाई है तो bank nifty एक range में फसा हुआ है अगर मैं आपसे कहूं कि अगर आपको trade करना है index को so next week trade करने के लिए 34,400 के ऊपर मतलब इस trend line की ऊपर अगर निकलता है इसके ऊपर अगर निकलता है तो मैं call को buy करूंगा मैं भी बता रहा हूं मैं call को buy करूंगा अगर इसके ऊपर निकलता है तो क्योंकि यहाँ पर momentum फिर थोड़ा सा sharp आ सकता है bank nifty अभी भी लेगार्ड है वो participate नहीं कर पा रहा है निफ्टी अपने lifetime highs को cross कर रहा है day by day एक नया high बन रहा है लेकिन bank nifty अपने previous high को भी cross नहीं कर पा रहा है तो हो सकता है कि bank nifty यहाँ पर catch up करने कोशिश करें तो कल के trading session में bank nifty lead कर दिख सकता है वेराज निफ्टी थोड़ा sideways to downward momentum दिखा सकता है bank nifty में अगर आप द दिख रहा है कि 36,000 के उपर सबसे ज़्यादा put writers बैठे हुए है और जो call writers है वो 36,000, 36,200 और 36,500 यह तीनों ही level पर है तो यहाँ पर एक momentum बन सकता है अगर यह 200,300 अभी 150 के आसपास है तो जैसे ही यह 200 के level को cross करेगा यहाँ पर bank nifty 200 के level को जैसे ही bank nifty यहाँ पर cross करता है option buyers एक trade ले सकते हैं up to 400 यह 350 बोल सकता हूं max to max यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं क्या करना है हमें buy bank nifty above 36,200 और आपका जो target रहेगा वो target आपका रहेगा 350 का तो 1500 point का target लेके चल रहे हैं यहाँ पर मैं personally bank nifty ही trade करूँगा मुझे लगता है bank nifty आपको एक बार अच्छा खासा chance देगा बहुत तेजी से moment करने के लिए तो bank nifty में नजर बना के चलिए अगर 350 400 के level को bank nifty cross करता है तो यहाँ पर एक sharp short covering आपको नजर आ सकती हैं यहाँ पर 36,000 पर जो call raters बैटे हैं 36,200 पर जो बैटे हैं यह दोनों मिला के आपको एक अच्छा खासा 17 लाग contracts का जो है यहाँ पर आपको 17 से 20 लाग के आसपर contracts हैं यह आपको एक अच्छा खासा momentum देंगे bank nifty को ऊपर खीचने के लिए अगर 350 400 के level को cross करता है तो यहाँ पर सबसे बढ़िया तरीका रहेगा कि आप 36,800 से लेके 37,000 तक के लिए यहाँ पर trade कर सकते हैं कल का कल आएगा मुझे मालून नहीं लेकिन अगर 350 400 के ऊपर कल close आ गया तो आप आने वाले वेडनेश जे तक इस बार की expiry वेडनेश जे को है तब उससे पहले पहले आप 37,000 टच होते देख सकते हैं तो शाप शाट कोवरिंग आ सकती है यहाँ पर नजर बना के चलिए ऑप्शन बायर का वापस से दिन हो सकता है कॉल साइड में तो इस तरह से ट्रेड करना है बैंक निफ्टी को सेलिंग के बारे में सोचना नहीं है क्योंकि स्ट्रॉंग मार्केट में अगर आप अपोजिटर ट्रेंड जाओगे तो नुकसान आप ही कहोगा अब देखते हैं कुछ और फैक्टर्स तो यहाँ पर विक्स अगर देखोगे तो विक्स हलका सा बढ़ा हुआ है चार से पांच पर से आसपास विक्स में यहाँ पर राइज आया है ऑप्शन रा था 20 के नीचे आगया था और फिर नहीं जरनी स्टार्ट करेगा तो देखते हैं गोल किस तरह से रियाक्ट करता है फिलाल हमारी अबी गोल में कोई भी ओपन पोजिशन नहीं है Crude Oil देखेंगे तो 5000 के आसपास ट्रेट कर रहा है हम 4800 तक कुछ नहीं करने वाले है 4800 ब्रेक करने के बाद फिर हम नया ट्रेड लेंगे फिलाल के लिए कोई भी पोजिशन ओपन नहीं है कुछ stocks जो हमने last video में discuss किये थे ITC option का जो हमारा trade चल रहा है जितने लोग भी हमेरे से options में जुड़े हुए option का जो hedge करके हम लोग चल रहा है trade ITC का हर महीने करते हैं आपको घबराने की कोई चिंता नहीं है अभी भी हम लोग roughly 1.82% के आसपास profit में चल रहा है और जो एक bounce back आया है ITC में इसने अच्छा कासा support किया है हमें अपने premium DK को utilize करने के लिए तो यहां पर आप बने रहे हैं मैं भी आपके साथ trade में बना हुआ हूँ हमने एक lot के उपर करीबन 4000 रुपे के आसपास हमारा profit चल रहा है which is roughly 2% हम expect कर रहा है यहां हमें 8-10,000 के आसपास का profit हो उसका हम इसको exit करेंगे तो ITC में बढ़ी हाट रहा है हर महीने हम लोग लेते हैं अगर आपको जुड़ना है हमारे साथ तो नीचे description box में मैंने link दी है option strikers telegram channel का नाम है only dedicated for options तो वहां पर आप जुड़ सकते हैं वहां पर हम लोग options की strategies share करते रहते हैं जो next talk हमने दिया था यह था HCL Tech, HCL Tech में देखिए buy above 1070 कहा था तो यहां पर एक अच्छा कासा momentum आ गया है हमने यह भी कहा था कि swing players के लिए यह बहुत अच्छा point है यहां पर आप buy कर सकते हैं चोटा सा stop loss लगा सकते हैं 1040 का तो अच्छा कासा यहां profit हो रहा है save players book कर सकते हैं या फिर अपना stop loss उसको trail कर लीजिए indecent bank आभी भी मैं कहा रहा हूँ यह weak stock है हमने 1030 के sell कहा था 1021 तक जाके आया है 1024 पैस में closing है मुझे लगता है इसमें आप बने रह सकते हैं जिनकी sell की position है बस उपर का एक stop loss लगा लीजिए और यहां पर आपका एक अच्छा कासा trade चलता रहेगा मुझे लगता है यह stock 1000 के level एक बार touch कर सकता है तो indecent bank weak है अपना profit आप आप आइदर book कर सकते हो या फिर आप अपना stop loss को trail कर लीजिए देखते हैं वो stocks जो हम कल की trading session के लिए shortlist कर रहे हैं तो HDFC bank जैसे मैं कह रहा हूँ कि अगर bank sector भागेगा तो HDFC bank जो है वो lead करेगा इस चीज़ को HDFC bank अगर हम लोग daily charts पे देखते हैं तो बहुत अच्छा pattern बन रहा है यहाँ पर multiple times जो इसके लिए resistance बन रहा था daily charts के उपर यहाँ पर breakout नजरा रहा है और सबसे main क्या है इसके पहले जितनी बार भी breakout के लिए उपर आया है बहुत नीचे से आया है तो उपर आते आते थकान हो जाती है trend line के पास इस बार यहाँ पर accumulation हुआ है और accumulation करने के बाद breakout दे रहा है price भी अच्छा है volume भी बढ़िया बना हुआ है और RSI support कर रहा है तो मुझे लगता है फिलाल RSI 63 के आसपास चल रहा है यहाँ पर एक अच्छा कासा breakout expected है पहला target जो मैं पकड़ के चल रहा हू जितने भी detail levels रहेंगे सारे telegram channel पर update कर दिये जाएंगे तो अगर आप हमेरे साथ अभी तर टेलेग्राम channel से नहीं जुड़े है learn invest and earn के description box में link दी है वहाँ पर click करके आप हमें साथ जुड़ सकते हैं जो अगला stock हमने shortlist किया है कल के trading session के लिए यह है doctor reddy's doctor reddy's में थी बीच में थोड़ा थम गई थी एक retracement हो रहा था बहुत लोगों ने यहाँ पर buy recommend किया था हम लोग वेट कर रहे थे कि यह फिर अगर नीचे आता है तो हम इसमें sell करेंगे अब इसने नीचे की journey start कर दी है 4640 थोड़ा दूर कर बता रहा हूं मैं 4640 के नीचे अगर निकल चलता है तो हम sell करेंगे उसके पहले sell नहीं करना है देगे क्या होगा अगर मैं बहुत नजदीक कर दे दूँगा तो जो volatility रहेगी वह आपका stop loss खा सकती है इसलिए मैं 4640 के नीचे कह रहा हूं sell करने के लिए उसके पीछे sell नहीं करना है अगर 4640 के नीचे जाएगा तो यह कल नहीं बोल रहा हूं कल के trading session के लिए 4600 का target हम प्लोग पकड़के चलेंगे कल के trading session के लिए लेकिन मुझे लग रहा है over the period of time इस expiry में यह 4400 touch करते नज़र आ सकता है अगर नीचे आता है और उसके बाद 4200 तो बने रहे है टेलिग्राम चैनल पर यहाँ पर आपको updates मिलते हमने 2560 के आसपास buy recommend किया था उसके बाद stock continues up momentum में रहा है और अब यहाँ पर stock 2700 के ऊपर वाले range में निकल गया है stock ने ब्रेक आउट दिया नीचे आया retest किया और अब यह उपर निकल रहा है अब यह जो आपका resistance था पहले अब यहाँ पर support करके add कर रहा है यहाँ आप resistance था यह support करके add कर रहा है निकला test किया वापस निकल रहा है अब हम यहाँ पर इसको buy करेंगे तो 2710 2710 के ऊपर अगर निकलता है तो buy करेंगे यहाँ पर HDFC limited मुझे लगता है एक अच्छा खासा यहाँ पर trade बन सकता है कल के trading session के लिए जो आखरी stock है यह है Tata Steel निफ्टी के stock है HDFC limited Tata Steel तो यहाँ पर नदर बना के चलना है अगर मोमेंटम आ रही है तो फिर निफ्टी एक अच्छा खासा हाय वापस से touch कर सकता है हाला कि अभी भी मैं कह रहा हूं निफ्टी मुझे उतना bullish नहीं लग रहा है जितना bank nifty मुझे लगता है जो momentum रहेगा जो speed रहेगा वो bank nifty में जादा रहेगा as compared to nifty तो Tata Steel यहाँ पर देखे आप एक resistance zone के पास आ रहा है अगर इसके उपर निकलता है तो कल हमें यहाँ पर एक अच्छा का सा trade मिल सकता है जो buying का level होगा वो होगा 1470 1470 के उपर निकलेगा तो ही buy करना है उसके पहले buy नहीं करना है छोटा सा stop loss लगाएंगे 5 points का अगर यह level break ह होता है तो और इसके बाद trade करेंगे हमें लगता है कि इस expiry तक यह 1500 तक touch कर सकता है और कल के trading session के लिए हम लोग यहाँ पर 1485 तक 15 रुपए के आसपास तक trade लेके चलेंगे तो यह थे nifty और bank nifty का index analysis और कुछ stock analysis अगर आपको वीडियो पसंद आ है तो definitely like कीजे चैनल को subscribe और अपने valuable comments जेना ना भूले thanks for watching the video keep learning keep investing and keep earning